भारत वर्सस स्रिलंका के बीच खेला गया दूसरा वंडे मुकाबला दूसरे वंडे मुकाबले में भारते टिम के कप्तान हिटमेन रोहिस सर्मा ने खेल डाली तहरी सत्के पारी 48 गेंदों की बीतर ठोक दिये 312 रन और स्रिलंका के गेंदबाजों की उड़ा करकर रख दिधजियां जिसमें 18 छक्य और 31 चोके मुझूद है हिटमेन कप्तान रोहिस सर्मा की तूफानी विस्पोटक बल्ले बाजी देखकर साइद आज आपके रोंग्टे खड़े हो जाएंगे और आपके भी पैरों के तले जमीन खसक जाएगी सब कुछ आपको पूरा का पूरा लाइब हाइलाइट रोमांचक मुकाबला इस छोटी सी वीडियो में दिखाने वाले है भारत वर्से स्रिलंका के बीच जैसा कई पहला ODI का मुकाबला खेला गया जहांपर भारतिय टिम ने काफी बहतरे न तरीके से जीत हासल की सब कुछ आपको पूरा का पूरा लाइब हाइलाइट रोमांचक मुकाबला इस छोटी सी वीडियो में दिखाने बाले है अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक सेर्ज जरू करेगा भारत वर्से स्रिलंका के बीच दूसरे वंडे मुकाबले का जब टोस उचाला गया तो टोस की बाजी स्रिलंका के कप्तान ने जीत कर पहले गेंदबाजी करने का फैशला किया और इस बार हमारी भारती टीम को बल्लेबाजी करने का ने उता दे दिया स्रिलंका के गेंदबाज और कप्तान ने सोचा कि यहाँ पर भारते टीम को सो या देर सो रनों की भीदर धेर कर देंगे लेकिन भारते टीम के खतरनाक विसपोटक बल्लेबाज हिटमेन कप्तान रोही शर्मा और जब मैदान पर तूफानी विसपोटक बल्लेबाज शुमन गिल ओप्रिंग में बल्लेबाजी करने के लिए उत्रे तो पहले ही एकोबर में सांदर तरीके से हिटमेन कप्तान रोही सर्मा ने दो चोके और एक गगन चुमती छके से सिस्रुआग की हिटमेन कप्तान रोही सर्मा का बल्ला मैदान पर तूफानी विसपोटक तरीके से गरजने लगा कप्तान रोही सर्मा ने तूफानी विसपोटक अंदाज में ताबट तोड बल्लेबाजी करते हो स्रिलंका के गेंदवाजों की धज्जिया उड़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ी तो मैं तूफानी विस्पोटक बल्लेबाज गिल तीसरे ओवर की चौती बॉल पर महज 18 रंटों करके आउट होगे जहाँ पर भारतिय टीम को काफी बड़ा जटका लगा यहाँ पर जब गि चुमति छक्की के बदस्थ से चोधार रंटोग दिये, विराठ ग्हली और हिट्मन काफ्तान रोही सर्मा काफी आक्रमत और विस्पोटक अंदाज मेन पड़में पर डटकर बल्लेबाजी कर रही थे दूसरे ओडियाई मुकाबले में हिट्मन काफ्तान रोही सर्मा का ब मैदान पर तूफानी विसपोटक तरीके से चल ला था हिटमेन कप्तान रोही शर्मा को आउट करने के लिए सिरिलंका के गिंदवाज और कप्तान एडी से लेकर चोटी तक का जोर लगा रहे थे सिरिलंका के गिंदवाजों को कुछ भी समझ में नहीं या रहा था और यहाँ पर धीरे धीरे दसमें पर तक जाते हैं ते हिटमेन कप्तान रोही सर्मा ने एक सो बार रहे ठोक दिए और अभी भी नाट आउट थे और तूफानी विसपोटक अंदाज में मैदान पर गदर बचा रहे थे तो मैं टीम इंडिया की रेड केटी विराट कोईली भी कहां किसी से पीछे रहे जाने वाले थे विराट कोईली का भी बला मैदान पर तूफानी विसपोटक तरीके से गरज रहा था तूफानी विसपोटक तरीके से डट कर बल्ले बाजी की और विराट कोईली यहाँ पर बासट रंट ठोक करके आउट होगे लेकिन सात्रमेवर की चौथी बल पर विकेट कीपर के अला हुल जब आउट होगे यहाँ पर अठाइस रंट ठोकर के दोभारती टीम को काफी बला चटका लगा बासटी टीम के तूफानी बिसपोटक बल्ले बाजी टिमन कप्तान रोही सर्मा ने तावर तोड बल्ले बाजी करते हुए स्रिलंका के गेंदवाजों की धजिया उड़ा कर गरग दी और अकेले ही तूफानी बिसपोटक बल्ले बाजी करते हुए यहां पर स्रिलंका के टीम को जाद देर तक टिक ने नहीं दिया और मेहज 18 ओवर तक जाते ही पूरी की पूरी स्रिलंका के टीम को समेट लिया और भारती टीम ने यह दूसरा T20 यानि की ODI का मुकाबला अपने नाम कर लिया चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक स कर जरू कर यह मिलते हैं कि वीडियो में दबते के लिए जाहिंद वंदमात्रम।